देश विदेश में बस रहे सभी संगीत प्रेमियों को Prof.Harbhajan Singh Dhariwal पखावजी लाहौर बाज पंजाब घराना की तरफ से नमस्कार, आदाब, सलाम और सत श्री अकाल। आज मैं अपने पूज्य गुरु जी संगीत आचार्य मरहूम उस्ताद लक्ष्मण सिंह सिंह जी की कृपा से आपके लिए टुकड़ा के बारे में जानकारी देने जा रहा हूं, जो कि टुकड़ा एक बहुत ही महत्वपूर्ण टेक्निकल टर्म्स है। जिन संगीत प्रेमियों ने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दिया है, मैं उनका तहे दिल से मशकूर हूं। और जो अब नए हैं, जहां जिन्होंने अभी मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो मेरी उनसे गुजारिश है कि वो मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को भी क्लिक करें ताकि मेरी हर एक वीडियो आप तक पहुंच सके। तो आइए शुरू करते हैं आज का जो बड़ा महत्वपूर्ण लेसन है। ये लेसन इंटरमीडिएट और एडवांस स्टूडेंट के लिए भी है, जिनका हाथ चल चुका है, जो बजाते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको टुकड़े के बारे में बताऊंगा कि टुकड़ा है क्या है, किसको टुकड़ा कहते हैं, टुकड़ा क्या है। टुकड़ा एक बहुत ही खूबसूरत चंद बोलों का समूह है, जिसको बजाकर सम को ग्रहण किया जाता है। यह टुकड़ा तिहाईदार भी होता है और बिना तिहाई के भी होता है। ये टुकड़े अलग-अलग मात्रा के हो सकते हैं। आमतौर पर देखा गया है कि, कि कलाकार सम से लेकर सम तक, मतलब कि एक अरसे की बंदिश को भी टुकड़ा कहकर बजाते हैं, जहाँ फिर दो अरसे की बंदिश, मतलब के तीन ताल के बत्ती मात्रा के बंदिश को भी टुकड़ा कहकर पुकारते हैं। टुकड़ा क्या है? टुकड़े का आम भाषा में अर्थ है हिस्सा, छोटा हिस्सा, जो पूरा ना हो उसको टुकड़ा कहेंगे। ताल शास्त्र के अनुसार टुकड़ा एक छोटा हिस्सा है जो अलग अलग मात्रा का हो सकता है, जिसे बजाकर सम को ग्रहण किया जाता है और इन टुकड़ों से गाने बजाने का जो है उसको श्रृंगार बढ़ाया जाता है, खूबसूरती बढ़ाई जाती है। तो आज मैं आपको तीन ताल के छः टुकड़े बताने जा रहा हूँ। इसका पहला टुकड़ा है जो चार मात्रा का टुकड़ा है। दूसरा टुकड़ा मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो पांच मात्रा का टुकड़ा होगा। आगे तीसरा टुकड़ा जो है वो छः मात्रा का टुकड़ा होगा। चौथा और पांचवा आठ मात्रा का टुकड़ा होगा और जो छठा है छठवां टुकड़ा होगा वो नौ मात्रा का टुकड़ा होगा। तो सबसे पहले हम चार मात्रा का जो टुकड़ा है उसको समझते हैं। जो चार मात्रा का टुकड़ा है, तिहाईदार टुकड़ा है, ये तीन ताल में तेरहवीं मात्रा से शुरू होकर सम को ग्रहण करेगा। तो आइए सबसे पहले हम चार मात्रा का टुकड़ा मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ये चार मात्रा का जो टुकड़ा है जो तेरहवीं मात्रा से उठेगा और सम को ग्रहण करेगा। देखिए ये चार मात्रा का टुकड़ा है। धा त्रिकिट तक त्रिकिट धाड़ धा धाड़ धा धाड़ धा, ये चार मात्रा होगी। दोबारा देखिए, धा त्रिकिट तक त्रिकिट धाड़ धा धाड़ धा धाड़ धा। देखियो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह और तेरहवीं मात्रा से ये उठ रहा है। अब मैं इसको भी बचा बजा के बताऊंगा। धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा धा तीन तीन ता धा त्रिकिट तक त्रिकिट धाड़ धा धड़ धा धड़ धा। तो ये तो हो गया पहला टुकड़ा। दूसरा टुकड़ा ये है पांच मात्रा का है और ये बारहवीं मात्रा से उठेगा। ये है घेघे त्रिकट नगता त्रिकट धा तक त्रिकट धा तक त्रिकट धा, ये पांच मात्रा का है। देखिए धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा धा तीन तीन घेघे त्रिकट नगता त्रिकट धा तक त्रिकट धा तक त्रिकट धा। आगे तीसरा टुकड़ा है छह मात्रा का। ये छह मात्रा टुकड़ा है, ये सातवीं मात्रा से आरंभ होगा। देखो ये है घेघे त्रिकट नगता त्रिकट धा त्रिकट नगता त्रिकट धा त्रिकट तकता त्रिकट धा। देखिए हम इसको धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा धा तीन घेघे त्रिकट नगता त्रिकट धा त्रिकट तकता त्रिकट धा त्रिकट तकता त्रिकट धा। अब मैं आपको आठ मात्रा का टुकड़ा बताने जा रहा हूँ।
ये है कदा तिरकिट धा तिरकिट धा तिरकिट तीना घिड़नग तिरकिट धा तीना घिड़नग तिरकिट धा तीना घिड़नग तिरकिट धा। देखो आठ मात्रा का है ये टुकड़ा है, आठ मात्रा का। आठ मात्रा का एक और टुकड़ा मैं आपको बताने जा रहा हूँ। धा तिरकिट तक तिरकिट धाड़ धा धड़ धा कत धड़ धा धड़ धा कत धड़ धा धड़ धा। अब हम इसको ठेके में कैसे फिट करेंगे? धा दिन दिन धा धा दिन दिन धा धा तिरकिट तक तिरकिट धाड़ धा धड़ धा कत धड़ धा धड़ धा कत धड़ धा धड़ धा। आगे है नौ मात्रा का टुकड़ा है। ये नौ मात्रा का टुकड़ा आठवीं मात्रा से आरंभ होके सम को ग्रहण करेगा। देखिए घेघे त्रिकट नगता त्रिकट धा तत् धा त्रिकट नगता त्रिकट धा तत् धा त्रिकट नगता त्रिकट धा तत् धा। अब ठेके में कैसे फिट करेंगे? धा दिन दिन धा धा दिन दिन घेघे त्रिकट नगता त्रिकट धा तत् धा त्रिकट नगता त्रिकट धा तत् धा त्रिकट नगता त्रिकट धा तत् धा। अब मैं जो ये टुकड़े हैं इसको तबले के ऊपर आपको बजाने जा रहा हूँ। चलो अब मैं आपको ये जो छः टुकड़े बता चुका हूँ तबले के ऊपर बजा के बताऊंगा कि कैसे इसको बजाना है और ताल में कैसे फिट करना है। तो सबसे पहला टुकड़ा है हमारा धा त्रिकिट तक त्रिकिट धाड़ धा धाड़ धा धाड़ धा। तो सबसे पहले टुकड़ा है धा त्रिकिट तक त्रिकिट धाड़ धा धाड़ धा धाड़ धा, ये तिहाई दा टुकड़ा है और इसमें धाड़ बोल है। अब मैं आपको एक चीज़ और बताने जा रहा हूँ कि पंजाब घराने में धट, धड़ और धा तत्, धा तत्, ये तीन बोल प्रयोग होते हैं। ये आपको समझने की चीज़ है। धड़ जो है ड़ यहाँ बजेगा, ये धट है। आपको मैं तीन ही समझा दूँ। धा ट, ये ट यहाँ होता है धट, और धाड़ होता है धाड़, यहाँ पर धाड़ और धा तत्, जैसे धा तत्, ये तत् है। ये तीन बोल बड़े पंजाब के समझने वाले हैं। तो ये टुकड़े में, इन टुकड़ों में ये बोल प्रयोग होंगे, तो इसलिए मैंने आपको कोशिश की है बताने की। तो पहला टुकड़ा है धा त्रिकिट तक त्रिकिट धाड़ धा धाड़ धा धाड़ धा। देखिए धा त्रिकिट तक त्रिकिट धाड़ धा धाड़ धा धाड़ धा। अब ठेके में कैसे होंगे देखिए, धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा धा तीन तीन ता धा तिरकिट तक तिरकिट धाड़ धा धाड़ धा धाड़ धा। और दूसरा जो टुकड़ा है वो पांच मात्रा का है और वो टुकड़ा बारहवीं मात्रा से आरंभ होगा। वो है घेघेतिरकिट नकतक तिरकिट धा तक तिरकिट धा तक तिरकिट धा। धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा धा तीन तीन घेघेतिरकिट नकता तिरकिट धा तक तिरकिट धा तक तिरकिट धा। ये टुकड़ा बारहवीं मात्रा से उठा है। और आगे है टुकड़ा नंबर तीन है। ये छः मात्रा का टुकड़ा है और सातवीं मात्रा से ये टुकड़ा आरंभ हो रहा है तीन ताल में। अब देखिए ये है घेघे त्रिकट निता त्रिकट धा त्रिकट निता त्रिकट धा त्रिकट निता त्रिकट धा। देखिए घेघे त्रिकट निता त्रिकट धा त्रिकट निता त्रिकट धा त्रिकट निता त्रिकट धा। अब इसमें फिट करेंगे धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा धा तीन घेघे त्रिकट निता त्रिकट धा त्रिकट निता त्रिकट धा त्रिकट निता त्रिकट धा। नंबर चार टुकड़ा है कदा के तिरकिट धा तिरकिट धा तिरकिट तीना घिड़ना के तिरकिट धा तीना घिड़ना के तिरकिट धा तीना घिड़ना के तिरकिट धा। आगे टुकड़ा नंबर पाँच है। ये टुकड़ा नौवीं मात्रा से आरंभ हो रहा है और सम को ग्रहण कर रहा है। यह है कदा के तिरकिट धा तिरकिट धा तिरकिट तीना घिड़ना के तिरकिट धा तीना घिड़ना के तिरकिट धा तीना घिड़ना के तिरकिट धा। अब इसको ठेके में कैसे फिट करेंगे? धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा कदा के तिरकिट धा तिरकिट धा तिरकिट तीना घिड़ना के तिरकिट धा तीना घिड़ना के तिरकिट धा तीना घिड़ना के तिरकिट धा। अब नंबर पाँच टुकड़ा है धा तिरकिट तक तिरकिट धाड़ धा धाड़ धा धाड़ धा कत धाड़ धा धाड़ धा कत धाड़ धा धाड़ धा। अब तबले में कैसे फिट करना है इसको? धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा धा तिरकिट तक तिरकिट धाड़ धा धाड़ धा कत धाड़ धा धाड़ धा कत धाड़ धा धाड़ धा। आगे है जो लास्ट टुकड़ा है, नौ मात्रा का टुकड़ा है, वो आठवीं मात्रा से आरंभ होके वो है घेघेतिरकिट नकतक तिरकिट धा तत्। ये धा तत् मैं आपको बता चुका हूँ। देखिए दोबारा घेघेतिरकिट नकतक तिरकिट धा तत् धा तिरकिट नकतक तिरकिट धा तत् धा तिरकिट नकतक तिरकिट धा तत् धा। अब इसको तबले में कैसे फिट करना है? धा धिन धिन धा।
धा, तीन तीन घेघेतिरकिट नकतकतिरकिट धा तत् धा तिरकिट नकतकतिरकिट धा तत् तिरकिट नकतकतिरकिट धा तत् धा। तो ये छः टुकड़े हैं, जितने भी टुकड़े हैं ये इसको ज़ोर से बजाना है।
ये जो सभी टुकड़े मैंने आपको बताए हैं ये मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिए हैं, वहाँ से आप इसको लिख लो और आहिस्ता आहिस्ता इसको याद करना है। और उसके बाद लय में करके तबले के ऊपर बजाने की कोशिश करनी है। जब बज जाए तो उसको ताल में फिट करने की कोशिश करनी है। ये जो टुकड़े हैं गाने बजाने की खूबसूरती बढ़ाते हैं। तो आइए मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।